नमस्कार, मैं Suraj Pandey GS by Niraj sir channel में आपका हार्दिक स्वागत है। यूपी पुलिस के एग्जाम में चार चांद लगाने के लिए, सफलता पाने के लिए हम लगातार आपको प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं और आप लोग बड़ी मेहनत और हिम्मत और ऊर्जा ताकत से आप लोग लगातार लगे रहिए। आपका सिलेक्शन होगा पक्का, ये निश्चित पक्का है। जिस दिन आप सिलेक्शन लेके आएंगे आपको ये पता चलेगा कि मेरा सिलेक्शन हुआ है, आपके घर वालों को ये पता चलेगा कि मेरा सिलेक्शन हो गया है। उस दिन क्या खुशी होगी, आपके माता-पिता के मन में एक ऐसी खुशी जगेगी कि उसका कोई कल्पना नहीं कर सकता है। कितनी वो दिन कितने अच्छे होंगे, कितने खुशी के दिन होगी। और इसी के लिए हम लोग भी प्रयासरत हैं कि वो दिन हम लोगों को देखने को मिले। तो चलिए हम देखते हैं अपना हिंदी प्रैक्टिस सेट। चलिए देख रहे हैं सामान्य हिंदी का एक प्रैक्टिस सेट है, गायक। क्या है? गायक। गायक का संधि विच्छेद क्या है? क्या है? गायक का संधि विच्छेद क्या है? तो एक गायक में क्या होता है, इसमें अयादि संधि होती है। कौन सी संधि होती है? अयादि संधि होती है। गायक है, जैसे नायक है, ठीक। तो इस सब में क्या होती है? अयादि संधि होती है। तो इसमें क्या होता है? गाधनक ये सही हो गया, गाय धन एक ये सही होगा, गाय धन एक कौन सा सही होगा? गाधन आयक। तो इसमें क्या होगा? गाय धन अक। जैसे नायक है, नय धन अक होता है। क्या होता है? नय धन अक होता है। इसमें कौन सी संधि होती है? अयादि संधि होती है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड है, प्रतिवर्ष नदी में बाढ़ आ जाती है वाक्य में किस प्रकार की संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, गुणवाचक। अरे भाई किसी पर्सनल व्यक्ति का, भाई नदी में बाढ़ आ जाती है, कौन सी नदी आपको तो पता नहीं, गंगा नदी है, यमुना नदी है कि राप्ती है कि घाघरा है, कौन सी नदी है भाई? अगर नदी का नाम देता था तो व्यक्तिवाचक हो जाता, लेकिन नदी का नाम नहीं दिया है, कहा है कि नदी। भाई लड़का, लड़का क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन अगर कह दिया गया कि मोहन तो क्या हो गया? व्यक्तिवाचक। लेकिन अगर लड़का कहा गया तो जातिवाचक संज्ञा है। किसके साथ जाएंगे? यहाँ जातिवाचक संज्ञा पे जाएंगे, बी ऑप्शन सही। निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? क्या है? पुल्लिंग शब्द कौन सा है? रचना, प्रार्थना, पत्र, आज्ञा। ठीक, तो आप जब इसे किसी वाक्य में प्रयोग करेंगे तो आप यही पाएंगे कि प्रार्थना क्या है? पुल्लिंग है। ठीक है, क्या है? प्रार्थना पुल्लिंग है। चौथाई शब्द में विशेषण है। चौथाई शब्द में कैसा विशेषण है? चलिए देखेंगे चौथाई शब्द में जो है विशेषण कैसा है। तो चलिए देख रहे हैं हम चौथाई शब्द में विशेषण कैसा है। आवृत्तिवाचक विशेषण, गणनावाचक विशेषण, क्रमवाचक विशेषण, अपूर्णांक बोधक विशेषण। तो इसमें विशेषण कैसा है? तो डी ऑप्शन अपूर्णांक बोध विशेषण होगा। कौन सा होगा? इसमें अपूर्णांक बोध विशेषण होता है।
राजा सेवक को कंबल देता है, क्या देता है? राजा सेवक को कंबल देता है। वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? इसमें से कौन सा कारक है? राजा सेवक को, तो आपने कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान और अपादान से होने में। तो देखिए कर्म कारक, संबंध कारक, संप्रदान कारक, कर्ता कारक क्या है? तो ऑप्शन सी सही है, फाइव का सी सही है। सिक्स के डी पे चलिए चलते हैं हम, कहाँ पे ये देखते हैं एक बार। सिक्स का डी जो है इसे आप पहले देखिए। आप ये जो आसन्न भूतकाल है ये कम सुने होंगे, ठीक, हेतु हेतु मत भूतकाल ये कम सुने होंगे, लेकिन फिर देख लीजिए, हम क्वेश्चन पहले पढ़ रहे हैं। मैंने आम खा लिया है वाक्य में प्रयुक्त काल पहचाने, ठीक। तो अब सिक्स का डी ऑप्शन तो सही है, लेकिन इसलिए बता दिए हैं कि आप आसन्न भूतकाल हेतु हेतु मत भूतकाल आप देख के कुछ आश्चर्य हो सकते हैं। तो इसमें क्या सही है, क्यों सही है? अपूर्ण भूतकाल, अपूर्ण मतलब जो पूर्ण नहीं हुआ है, ठीक, पूर्ण भूतकाल है जो पूर्ण हो गया है, ठीक है। आसन्न मतलब क्या होता है? जब दो को जोड़ दिया जाता है, क्या हुआ? मैंने आम खा लिया है, क्या हुआ? आम खा लिया गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? आसन्न भूतकाल हो जाएगा। वह हमेशा अपने भाई के गीत गाता रहा है, वाक्य में अव्यय पद है, वह हमेशा अपने भाई के साथ गीत गाता रहता है, तो इसमें अव्यय क्या होगा? ठीक है, हमेशा होगा, क्या होगा? हमेशा, ये क्या होगा? अव्यय होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम आठ देख रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पद तत्सम है? क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा पद तत्सम है? माँ, मछली, केला, अमूल्य। तो क्या है? अमूल्य। क्या है? अमूल्य। तो एट का डी सही है। खगेश का पर्यायवाची क्या है? वासुदेव, वाक, वैतने, विधु। तो खगेश किसका पर्यायवाची है? किसके साथ आप जाएंगे? तो विधु का पर्यायवाची। इनमें से स्वर्ग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? वैकुंठ, दिव्यधाम, गौ, नाक। इसमें से कौन सा नहीं है? तो क्या किसके साथ जाएंगे? नाक नहीं है। धर्म बुद्धि में समास क्या है? धर्म बुद्धि में समास क्या है? विभव, बहुव्रीहि, कर्मधारय, द्वंद्व। तो इसमें से कौन सा सही है ऑप्शन क्या है? तो धर्म बुद्धि, तो इसमें कर्मधारय समास है। कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा अस्थाई भाव नहीं है? क्या है? कौन सा अस्थाई भाव नहीं है?
विषाद, जुगुप्सा, निर्वेद, हास। तो इसमें से कौन सा अस्थाई भाव नहीं है? तो ए के साथ जाएंगे। इसे आप सुने कहीं अस्थाई भाव? जुगुप्सा, निर्वेद, हास होता है। वही मनुष्य जो मनुष्य के लिए मरे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? वही मनुष्य है। तो आप यहाँ पे माँ माँ की आवृत्ति होती है तो आप समझ सकते हैं कौन सा अलंकार होगा। ठीक, अब देखिए बी है यमक, सी है श्लेष, रूपक, क्या होता है तो इसमें अनुप्रास अलंकार होगा। हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास क्या है? हिंदी का जो है प्रथम मौलिक उपन्यास क्या है? परीक्षा गुरु, आनंद मठ, गबन, तितली। तो ए के साथ जाएंगे, परीक्षा गुरु सही है। चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? चलिए देखते हैं चिंतामणि जो है किसका निबंध संग्रह है। चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? बाल मुकुंद गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, श्यामसुंदर दास। तो इसमें में से किसका निबंध संग्रह है? तो किसके साथ आप जाएंगे? सी ऑप्शन, रामचंद्र शुक्ल। अपने सैनिकों की विजय का समाचार सुनकर भारतवासियों ने क्या आपके घर में हवन कराया करवाया, घर में अगरबत्ती जलाई, तेल के दिए जलाए, घी के दिए जलाए। आप क्या करेंगे? अब ये तो बहुत चलचलू एक सेंटेंस, एक वाक्य है, आप इसके इसमें किसके साथ जाएंगे? आप समझ ही रहे होंगे कि घी के दिए जलाना प्रचलित है और ये होगा भी, ये कोई भी लगा सकता है। ठीक है, अगर एक जो नहीं पढ़े लिखे उनसे भी अगर ये बताओगे तो वही कहेंगे कि घी के दिए जलाए जाते हैं। ऐसे खूब मेहनत करिए आप लोग। आप लोग जिस दिन सिलेक्शन पाके और मिलेंगे तो फिर कितनी खुशी होगी। हम लोग लगातार मेहनत करते रहें, इसीलिए मेहनत करते हैं कि आप लोग खुश रहें, आप लोगों की जॉब लग जाए। कई पीढ़ियाँ सुखी हो जाती हैं अगर सरकारी जॉब लग गई। गवर्नमेंट जॉब की कुछ बात ही कुछ दूसरी है। तो आप लोगों से हम यही अनुरोध करके कहते हैं कि चलिए पढ़ लीजिए और सिलेक्शन छीन लीजिए। हमें पूरी उम्मीद है। हम ये देखते हैं कि कोई भी चीज़ बहुत छोटे से शुरू होती है। ऐसी बात नहीं आप सोचते हैं कि नहीं कोई मुझसे बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, नहीं, आप ही सबसे अच्छे हैं। मेहनत करिए, आपका सिलेक्शन होगा। तो देखिए, देखते हैं दिए गए निर्देश निर्देश दिए गए अपठित गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प छांटिए। इसके प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो सही विकल्प छांटना है सत्रह से इक्कीस के बीच में। तो चलिए इसे पहले हम पढ़ लेते हैं। क्या करते हैं, पहले हम पढ़ ही ना लें तो जिससे आसान हो जाएगा थोड़ा। तो चलिए पढ़ लेते हैं। आदिम आर्य घुमक्कड़ ही थे, यहाँ से वहाँ वे घूमते ही रहते थे। ऐसे पढ़ लो, घूमते भटकते ही वे भारत पहुँचे। यदि घुमक्कड़ी का बाना उन्होंने ना धारण किया होता, यदि वे एक स्थान पर ही रहते तो आज भारत में उनके वंशज न होते। भगवान बुद्ध घुमक्कड़ थे, भगवान महावीर घुमक्कड़ थे। वर्षा ऋतु के कुछ महीनों को छोड़कर एक स्थान में रहना बुद्ध के वश का नहीं था।
पैंतीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने बुद्धत्व प्राप्त किया। पैंतीस से अस्सी वर्ष की अवस्था तक जब उनकी मृत्यु हुई तो पैंतालीस वर्ष तक वे निरंतर घूमते रहे। अपने आप को समाज सेवा और धर्म प्रचार में लगाए रहे। अपने शिष्यों से उन्होंने कहा था, चरथ भिक्षवे चारिक हे भिक्षुओं, घुमक्कड़ी करो, यद्यपि बुद्ध कभी भारत के बाहर नहीं गए। क्या है बुद्ध कभी भारत के, किंतु उनके शिष्यों ने उनके वचनों को सिर आंखों पर लिया और पूर्व में जापान, उत्तर में मंगोलिया, पश्चिम में मकदूनिया और दक्षिण में बाली द्वीप तक धावा मारा। श्रावण महावीर ने स्वच्छंद विचार के लिए अपने वस्त्रों तक को त्याग दिया। दिशाओं को उन्होंने अपना अंबर बना लिया। वैशाली में जन्म लिया, पावा में शरीर त्याग दिया। जीवन पर्यंत घूम रहे घूमते रहे मानव कल्याण के लिए, मानव के राह प्रदर्शन के लिए। शंकराचार्य बारह वर्ष की अवस्था में संन्यास लेकर कभी केरल, कभी मिथिला, कभी कश्मीर, कभी बद्रिकाश्रम घूमते रहे। कन्याकुमारी से लेकर हिमालय तक समस्त भारत को अपना कर्म क्षेत्र समझा। सांस्कृतिक एकता के लिए, समन्वय के लिए, सूर्य धर्म की रक्षा के लिए शंकराचार्य के प्रयत्नों से ही वैदिक धर्म का उत्थान हो सका। अब देखिए, चलिए अब देखते हैं, जबरदस्त जोरदार आपका पैसेज पूरा हो गया है, इसे समझ भी लिया गया है। अब चलिए आगे देखते हैं क्या होगा, आगे का मैटर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं आगे का मैटर क्या होगा। घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? क्या है? घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? हम क्या देखेंगे, घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है। ठीक है, तो चलिए देख रहे हैं कि घुमक्कड़ शब्द में प्रत्यय कौन सा है। अक्कड़ है, ड़ा है, अड़ है, कड़ है, तो क्या है? अक्कड़ आएगा। क्या आएगा? अक्कड़। तो ए ऑप्शन सही है। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? पावापुरी में हुआ था, वैशाली में हुआ था, कुशीनगर में हुआ था, पारसौली में हुआ था, तो कहाँ हुआ था? तो वैशाली में हुआ था। स्वच्छंद में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि है, दीर्घ संधि है, गुण संधि है, व्यंजन संधि है। तो इसमें से कौन सी संधि होगी? तो ऑप्शन है डी, व्यंजन संधि होगी। क्या होगी? जहाँ चा के आधा चा के बाद में तुरंत छः आ जाए वहां से समझ लीजिए कि व्यंजन संधि होगी। ठीक है, महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तब उनकी अवस्था क्या थी, उनकी उम्र क्या थी? तो आप किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? बारह वर्ष, पैंतीस वर्ष, पैंतालीस वर्ष, अस्सी वर्ष। तो पैंतीस वर्ष अवस्था थी। सूर्य धर्म का क्या अर्थ है? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, मुस्लिम धर्म, वैदिक धर्म। सूर्य धर्म का क्या अर्थ है? तो आप किसके साथ जाएंगे? डी, वैदिक धर्म के साथ जाएंगे। उच्चारण स्थान के आधार पर यहाँ व्यंजन क्या है? ठीक, तो देखिए पहले कंठ होता है, तालव्य मूर्धन्य कंठ ओष्ठ। तो कंठ के बाद में क्या आता है? तालव्य से बोलते हैं। किसे बोलते हैं? तालव्य से। तो कॉन्सेप्ट आप इसे पढ़े भी हों, समझे होंगे, इसलिए हम प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो ये तालव्य ऑप्शन के साथ जाएंगे, ये ऑप्शन सही है। ठीक, कौन हिंदी की भाषा, कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? मराठी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी। ठीक, इसमें में से कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? तो ए ऑप्शन के साथ जाएंगे। मराठी देखने भी में भी लगता है कि मराठी के साथ हमें जाना चाहिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। रोहन को है कि मोहन इतना काम कर सकेगा। डर, शंका, आशंका, भय। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंडों को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प के किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। तो चलिए देख लेते हैं हम इसे। इटली की राजधानी रोम की तरह दिल्ली भी कई बार उजाड़ा और बसाया गया है। ठीक, इटली की राजधानी रोम की तरह दिल्ली भी कई बार उजाड़ा और बसाया गया है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? कई बार उजाड़ा और बसाई गई, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, कितनी बार उजाड़ा और बसाया गया, कई बार उजाड़ी और बसाई गई। तो ऑप्शन डी सही होगा। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। चतुष्कोण, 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 चतुष्कोण। तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा बताइए? डी ऑप्शन इसमें सही होगा। निम्नलिखित में से कर्मवाच्य वाला वाक्य चुनें। ऐसा कहता है कि तुम लिख नहीं सकते, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया, उसे सब कुछ बता दें। तो इसमें से कर्मवाच्य का वाक्य कौन है? बिल्ली के हाथों, जिसमें कर्म प्रधान हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। तो बिल्ली के हाथों मतलब बिल्ली के द्वारा चूहा मारा गया, तो सी ऑप्शन सही है, मतलब सी ऑप्शन सही होगा। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंडों को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। मित्रता एक ऐसा रिश्ता है जिसकी स्पर्धा किसी अन्य रिश्तेदारों से नहीं की जा सकती। स्पर्धा किसी अन्य रिश्ते से किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। तुलना किसी अन्य रिश्ते से, तुलना किसी अन्य रिश्तेदार से। तो आप किस में जाएंगे इसमें से? तो तुलना किसी अन्य रिश्तेदार से, ये वाला ऑप्शन सही होगा। अवर्णनीय शब्द के लिए एक वाक्य है। अवर्णनीय शब्द के लिए एक वाक्य है। चलिए देखते हैं अवर्णनीय शब्द के लिए एक वाक्य। जो बात वर्णन से परे हो, जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके, जिसे वाणी व्यक्त ना कर सके, जो वचन या वाणी द्वारा ना कहा जा सके। तो आप इसमें से किसके साथ जाना चाहेंगे? ऑप्शन नंबर से सही है, जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके।
क्या है? जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी। और जो बात वर्णन से परे हो, ये ऑप्शन नहीं सही होगा, यही सही होगा जिसे वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके। काटो तो खून नहीं लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? पीड़ा शांत हो जाना, बिल्कुल निर्जीव, भय के कारण स्तब्ध हो जाना, गुस्सा शांत हो जाना, तो भय के कारण स्तब्ध हो जाना। अष्टाप के कवि नहीं है नाभादास, कृष्णदास, परमानंद दास, नंददास, नंदा, नंददास। तो इसमें से कौन सा सही है? तो नाभादास। सूक्ष्म का विलोम क्या होगा? सूक्ष्म का विलोम जो है वो क्या होगा? चलिए देखते हैं सूक्ष्म का विलोम क्या होगा। स्थूल, बारीक, क्षीण, पतला, तो क्या होगा? स्थूल होगा। अवली और आविल का अर्थ क्या है? अवली और आविल का अर्थ क्या है? भंवरा और जल, नदी और गंदा, पंक्ति और मित्र, पंक्ति और गंदा। तो क्या है इसमें कौन सा होगा? डी सही होगा। अत्याचार शब्द में उपसर्ग है अति, आ, अत, अत्यु, ठीक है, तो ए ऑप्शन अति सही होगा। चौंतीस का ये सही होगा, अति। चलिए पैंतीस का देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस का। महा महोर्मि का संधि विच्छेद क्या है? महाधन उर्मि, महाधन उर्मि, महाधन उर्मि, महाधन मर्मि। तो इसमें से आप किसके साथ? महाधर उर्मि, सी ऑप्शन सही होगा। वे वाक्य सरल वाक्य कहलाते हैं जिनमें एक से अधिक प्रधान उपवाक्य हों, एक साधारण और दूसरा आश्रित उपवाक्य हो, एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो, आश्रित उपवाक्य समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़ा हो। तो इनमें से कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन सी सही होगा, एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो। वैदेही वनवास किसकी रचना है? क्या है? वैदेही वनवास किसकी रचना? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की है, रामधारी सिंह दिनकर की है, मैथिली शरण गुप्त की है, श्रीधर पाठक की है। तो वैदेही वनवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। तो इतना क्वेश्चन करवा दिए हैं, आप लोग प्रैक्टिस करते रहें और ईश्वर से हम कामना करते हैं आपका सिलेक्शन हो जाए, नौकरी पा जाएं आप एक अच्छी। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।